कि तुलसी साहब आपसे जाना चाहूंगे कि क्या इस फैसले को हम ऐसे ले कि इसे एक तरह से moral ground पे ज़्यादा कुछ सुधार होगा ना कि practically हम बहुत सुधार देखेंगे यह तो देखेंगे कि कितना impact पड़ेगा अगर जो भी impact होगा वो positive होगा उसे वकील भी सोच समझ के बात करेंगे और बिना वज़ा repeat नहीं करेंगे और अदालत भी इसमें मैं समझता हूँ कि अच्छा impact लेकिन तुलसी जी एक और जो समस्या है जो अनुप जी ने भी उठाया यहाँ पर कि आपने अदालत के चीजों को तो CCTV में ले लिया घेरे में और बदलने की बात हो रही है बहुत कुछ परिवर्तन हो जाएगा इसकी उमीद की जारी है लेकिन पुलिस स्टेशन जहां पर पहले से ही केमरा इंस्टॉल होता है लेकिन वहां पर सब कुछ होता है आज भी और आज भी उतना ही करप्ष्ण हम वहां देख रहे हैं तो एसे में कितनी उमीद बाढ़े है समयता हूँ कि the police station's में अवश्यक केमरे हो होने चाहिए और जब कोई सीरियस ओफेंस होता है मर्डर है रेप है उस वकत भी एक पूरी फोरेंसेक वेंच जानी चाहिए जगा पे और वहां पे भी पूरी फोटोग्राफी होनी चाहिए वीडियो होनी चाहिए जो भी चीज सीज की जाती है उसकी वीडियो होनी चाहिए जो फिंगर प्रिंट लिया जाते हैं वो जब उस उस दोरान में सारी वीडियो बननी चाहिए बिल्कुल